OnePlus price घटाता और नाम बढ़ाता जा रहा है। सबसे पहले बात करें कि ये सबसे सस्ता अब तक का OnePlus का फ़ोन और स्पेसिफिकेशन, यही तो पता करने आए हैं तुम्हारी वीडियो पर। OnePlus Nord CE 2 आपने देखा ही होगा और अब OnePlus ने Nord CE 2 lite launch कर दिया है, जो अंडर 20 के में मिल रहा है आपको। प्राइस तो बहुत अफोर्डेबल बना दी है इसकी, लेकिन फ़ोन भी उतना ही काम का है। इसी के बारे में आज सारे राज आपको बताने वाले हैं। OnePlus Nord CE 2 lite 5G।
जलवा है हमारा यहाँ।
सबसे पहले बात करते हैं जायदाद के पेपर्स की। क्या हवेली के पेपर्स हैं मेरे पास और विला के भी, और पेश है आपके सामने हवेली, और हवेली को प्रोटेक्ट करने के लिए टीपीयू केस। अब ले जाना हवेली को, तो फर्स्ट लुक देखकर
इधर राय काट रही हो
कुछ भी कुछ भी।
प्रीमियमनेस यहाँ पर मिसिंग मिलती है, मतलब कि पॉलीकार्बोनेट बैक पर मैट फिनिश देखने को मिलती है एंड अपर साइड में पैटर्न मिलता है। थिकनेस की अगर बात करें तो 8.5 mm एंड 195 ग्राम्स वेट, जो हैवियर साइड आपको OnePlus की दिखाता है। लुक्स एंड फील की अगर बात करें तो ओके ओके लगता है। अब बात करें डिस्प्ले की तो यहाँ पर आपको 6.59 inches F H D plus I P S L C D display मिलती है, जो 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आती है। अभी इसे देखकर तो लगता है कि OnePlus का डिस्प्ले ऐसा हो ही नहीं सकता। यहाँ पर प्राइस भी तो कम दिया गया है, लेकिन साइड पंच होल के साथ बेजल्स एंड चिन छोटा रखा गया है, जो डिस्प्ले को थोड़ा बेटर बना देता है। आईपीएस एलसीडी पैनल होते हुए भी काफ़ी अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर मिलती है, लेकिन इस प्राइस पर एमोलेड होता तो मज़े आ जाते। व्यूइंग एंगल्स की अगर बात करें तो काफ़ी इंप्रेसिव है, जो एमोलेड में होती तो बहुत अच्छा रिजल्ट आपको यहाँ पर देती। एंड अगर बात करें प्रोटेक्टिवनेस की तो यहाँ पर क्लियरली मेंशन नहीं किया गया है कि कौन सी प्रोटेक्शन यूज़ की गई है। अब बात करें यहाँ पर आपको single speaker type C 2.0 और 3.5 mm जैक भी मिलता है। बात करते हैं कैमरा की तो यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, जो 2 मेगापिक्सल मैक्रो और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसर के साथ आता है, जो सेल्फी में आपको 16 मेगापिक्सल IMX471 sensor के साथ दिया गया है, जो कलर रिप्रोडक्शन बिल्कुल अच्छे दे रहा है, जो OnePlus प्रोवाइड कराता था। यहाँ पर कॉस्ट कटिंग बिल्कुल भी नहीं की गई है। अब परफॉर्मेंस में थोड़ा माथा फोड़ लेते हैं, मतलब कि यहाँ पर आपको Snapdragran 695 देखने को मिलता है, जो 6 nm टेक्नोलॉजी पर बेस्ड एक 5G प्रोसेसर है, जो आपको यहाँ पर अंडर 20 के में बेस्ट परफॉर्मेंस तो नहीं देगा, लेकिन एक काम चलाऊ सी ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको दे देगा। गेमिंग की अगर बात करें तो आप HD पर हाई फ्रेम रेट पर इजीली रन कर सकते हो, COD, PUBG वगैरह, और HDR पर नहीं चलेगा। स्मूथ गेमिंग उसकी यहाँ पर थोड़ी कमी हो जाती है, अगर होती तो बहुत अच्छा होता। पीरो गेमिंग आती है हमें भी, अमा हल्के में ले रहे हो मियाँ, साला हल्के में ही ले गया, क्या करें। थोड़ी बहुत फ्रेम ड्रॉप्स यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। यहाँ रैम टाइप आपको L P D D R four X RAM मिलती है और स्टोरेज की अगर बात करें तो U F S two point two मिलती है। एक्स्ट्रा रैम यहाँ आप फाइव जी बी तक एक्सपेंड कर सकते हो।
डिस्क्रिप्शन से वेरिएंट आप चेक कर सकते हो, टू Varients में ये फ़ोन आपको मिलता है।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
बैटरी इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी मिलती है, जो 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ आपको आएगा, जो आपको ऑक्सीजन ओएस 12.1 बेस्ड एंड्रॉयड 12 यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। लास्ट में बात करें फ़ोन की कैसा है, तो वन प्लस बजट सेगमेंट में फ़ोन निकालना चाह रही है और अगर आप इस फ़ोन को लेते हो तो बजट सेगमेंट फील होगा ही, क्योंकि वन प्लस जो है वो यहाँ पर नहीं लगेगा। जैसे नाम है लाइट, वैसे भी काम भी इसके लाइट ही है। अब आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको ये फ़ोन लेना है या नहीं।